हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रीना, Rina atharba channel पे आप सबको बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। पेरेंट्स, आज फिर मैं कुछ इंपॉर्टेंट बात आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ, तो वीडियो शुरू से लास्ट तक देखना है। जो एक पेरेंट्स का नॉलेज है वही मैं शेयर कर रही हूँ, जो अथर्वा के साथ मैंने किया। तो एक माँ होने के नाते जो मेरा नॉलेज है वही पर्सनल नॉलेज मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ। अगर आप लोग को अच्छा लगे तो आप लोग भी कर सकते हो अपना बच्चों के साथ। और मैं हमेशा हर एक वीडियो में बोलती हूँ मैं कोई थेरेपिस्ट नहीं हूँ, तो सच में ना मैं कोई थेरेपिस्ट हूँ, ना मैं ऑटिज्म के बारे में कोई किताब पढ़ा है, ना मैं कोई पर सर्च मारती हूँ, ना कोई वीडियो देखती हूँ। मेरा जो नॉलेज है, जो पर्सनल अपना बच्चों के साथ एक्टिविटी करके जो मैंने अथर्वा को सिखा पाया, जो मैं मेरा थेरेपिस्ट ने अथर्वा को एक्टिविटी दिया, उसके हिसाब से मुझे जो नॉलेज आया सारे अथर्वा से ही आया है। तो उसके ऊपर ही मैं आप लोग के सब वीडियो बनाती हूँ और आप लोग भी ऐसे करेंगे तो शायद आपको बच्चों में भी इम्प्रूवमेंट आ जाए। इसलिए मैं सारे वीडियो में अथर्वा की एक्टिविटी मैं शेयर करती हूँ, जो जो मैंने अपना बच्चों के साथ किया। तो वीडियो शुरू से लास्ट तक देखिए और अच्छा लगे तो कमेंट करके बताइए। काफ़ी पेरेंट्स का मन में आज जो मतलब वीडियो का टॉपिक है वो मेन टॉपिक है, बच्चा स्कूल से आके कुछ नहीं बोलता है, तो पेरेंट्स इतना घबराने वाली बात नहीं है। मुझे लगता है जितना मेरा नॉलेज है, एक नॉर्मल बच्चा फाइव इयर्स में भी शायद स्कूल से आके नहीं बोल पाता है जब तक उससे ना पूछा जाए क्या हुआ नहीं हुआ। तो हर हमारा बच्चों में तो इम्प्रूव मतलब प्रॉब्लम है ही, तो हमारा बच्चों से इतना जल्दी उम्मीद नहीं करना है जो हमारा बच्चा स्कूल से आके पूछने से सब कुछ बता देगा। तो मतलब जो काम हो गया वो याद रख के बोलना, इसके लिए मेमोरी भी तेज होना चाहिए। तो वो पास्ट टेंस हो जाता है, पास्ट को याद करके फिर आके बोलना और पूछने से जवाब देना बहुत ही मुश्किल काम होता है। तो मैंने अथर्वा को कैसे सिखाने की प्रैक्टिस किया था वही मैं आप सबके साथ शेयर करूंगी, तो आप लोग भी ऐसे कर सकते हो। जब अथर्वा की मतलब छः साल उम्र था तब भी अथर्वा नहीं बोल सकती थी स्कूल में क्या हुआ नहीं हुआ मैं पूछने से। तो इसके ऊपर अगर क्लास का जो टीचर है वो थोड़ा सा हेल्प करे पेरेंट्स को तो बहुत ही बढ़िया बात हो जाता है, क्योंकि बच्चे जब आप स्कूल से लेते हो अगर पेरेंट्स से पर्सनली पूछ सकते हो, आप मैसेज कर सकता है पेरेंट मतलब टीचर, या फ़ोन पे बात हो सकता है आज स्कूल में क्या हुआ, कौन सा क्लास हुआ नहीं हुआ। अगर पेरेंट्स को टीचर बता दे, फिर बच्चा स्कूल से आने के बाद पेरेंट्स एक के बाद एक पूछे और बच्चा नहीं बता पाए तो पेरेंट्स समझा सकता है जे आपको इंग्लिश क्लास हुआ था तो ये राइटिंग किया था तो ये हुआ था, तो आप प्ले ग्राउंड में गया था, खेलने गया था, मतलब जैसे जैसे जो जो होता है स्कूल में काम अगर टीचर हमें पर्सनली बताए तो हम बच्चों के साथ काम करना थोड़ा इजी हो जाता है। तो ऐसे बहुत ही कम टीचर होता है जो हर एक बात बच्चों का आ, मतलब क्लास में क्या हुआ नहीं हुआ वो बताए। तो क्योंकि टीचर भी बिजी होता है, काफ़ी बच्चों के अंदर होता है, तो पर्सनली हमें मैसेज करके कांटेक्ट करके नहीं बता सकता है। इसलिए मैंने एक ट्यूशन दिया था अथर्वा को, पढ़ने के लिए नहीं है, हुआ पर जाएगा, अगर कुछ भी राइटिंग करे बच्चों के साथ क्या हुआ नहीं हुआ वो देख के सीख के आ जाए। फिर आधा घंटा हुआ बैठती थी, आधा घंटा के लिए मैं छोड़ता था, ज़्यादा टाइम के लिए मैं नहीं छोड़ता था। तो अब अथर्वा की उम्र सिक्स इयर्स था, तो ऐसे मैं प्रैक्टिस शुरू किया था। तो सिक्स ईयर था तो ट्यूशन टीचर के पास टाइम होता था, तो ये मतलब अथर्वा ट्यूशन उसको छोड़ने से पहले ही ट्यूशन में जाके क्या करती थी, जैसे मैं बोलती थी कुछ भी करा दो, पढ़ाओ ना पढ़ाओ, अगर बैठो अथर्वा के साथ थोड़ा बातचीत कराओ, दूसरे बच्चों से थोड़ा बैठ ले, यही मेरे लिए बहुत है, पढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन वो लड़की क्या करता था, बहुत ही अच्छा था, वो ए टू जेड लिखा देता था, फिर राइमिंग वर्ड लिखा देता था, तो अथर्वा लिख के आता था और वो लड़की से मैंने मैसेज करके बोल देता था आज ट्यूशन में क्या क्या अथर्वा के साथ कौन सा कौन सा बच्चा बात किया, क्या क्या हुआ नहीं हुआ। तो अथर्वा को जब मैं लेने जाती थी उसका पहले ही वो ट्यूशन टीचर मुझे मैसेज करके बोल देती थी आज ये हुआ, इसके साथ बात हुआ, तो इसके साथ ये किया, तो वो अथर्वा की नोटबुक किसी ने बैग के अंदर डाल दिया था, मतलब सारे बात बता देती थी। तो जब अथर्वा को लेके मैं घर आती थी तो अब मैंने पूछती थी, वहाँ पर एक छोटा सा लड़की था जिसके साथ अथर्वा को बहुत दोस्ती था, मतलब अथर्वा को दोस्ती का पता नहीं था, वो लड़की अथर्वा के साथ बहुत दोस्ती किया था। तो वो लड़की अथर्वा की बैग पैक कर देता था, अथर्वा का राइटिंग में हेल्प करता था, अथर्वा को अगर बाथरूम जाना हो उसमें हेल्प करता था। तो मतलब हर एक काम में वो लड़की अथर्वा को हेल्प करता था। अगर अथर्वा को मैं तीन हफ्ता में तीन दिन हुआ पर छोड़ती थी आधा घंटा के लिए, तो जिस दिन अथर्वा नहीं जाता था वो लड़की अथर्वा मतलब अथर्वा के टीचर के साथ पूछती थी अथर्वा क्यों नहीं आया। तो ऐसे करके फिर टीचर जब बता देती थी, मैं अथर्वा घर आने के साथ साथ बोलती थी आपका फ्रेंड के साथ क्या बात हुआ, फ्रेंड का नाम क्या है, तो आज आपका बैग किसने पैक कर दिया, तो अब ये टीचर के साथ क्या राइटिंग किया। तो फिर टीचर जैसे जैसे बता देती थी तो मैं अथर्वा को बोलती थी ओ अच्छा आज आपने कैट बैट मैट ये लिखा था, अच्छा कैट का पिक्चर भी ड्राइंग कर दिया था टीचर ने। तो बता नहीं सकती थी अथर्वा, तो मैं नोटबुक खोल के उसको दिखा के बताना बताती थी उससे जो मेरे साथ वो रिपीट करे और येस या नो से जवाब दे। पहले तो अथर्वा को येस और नो से जवाब देना आता था, उसके बाद धीरे धीरे समझाते रही। फिर स्कूल में जैसे लंच टाइम में उसको लंच करने के टाइम में लंच कितना खाया कितना नहीं खाया, कौन सा क्लास हुआ, कौन सा राइटिंग किया, तो थोड़ा बहुत मतलब नोटबुक में कॉपी करके लेके आती थी। जैसे मैथ का क्लास हुआ तो एक दो नंबर लिख के लाती थी, कोई क्वेश्चन वोश्चन लिख के नहीं ला सकती थी अथर्वा। इंग्लिश का क्लास हुआ तो इंग्लिश का एक आध वर्ड लिख के लाती थी। तो ऐसे करके फिर मैं उसको घर लाके मैं उसको मतलब बैग ओपन करके फिर मैं उसको पूछती थी अथर्वा आज कौन सा क्लास हुआ, तो उसको बोलना नहीं आता था। तब मैंने सारे बुक चेक करके मैं उसको एक एक बुक दिखाती थी और बोलती थी, कभी कभी मैम ने भी उसको मतलब होम क्लास वर्क कर देती थी, बुक में जो क्लास वर्क करना था मैडम भी कर देती थी। तो मैं वो देखा के और डेट लिखा हुआ होता था तो हर एक दिन का काम मैं ऐसे खोल के उसको मैं बोल देती थी, अच्छा आज इंग्लिश राइटिंग हुआ, अच्छा आज ये वाला ड्राइंग किया, हिंदी का काम भी हुआ, अच्छा और से अनार लिखा आज अथर्वा ने, है ना बेटा। तो उसको पूछने से वो नहीं बोल सकती थी। तो जो जो राइटिंग जैसे जैसे मैम ने उसको काम वर्क कर देता था ऐसे ऐसे देख के मैं उससे बुलाने की कोशिश करती थी। और लंच आपने खाया ऐसे पूछती थी, तब मैंने क्या करती थी, लंच बॉक्स ओपन करके अथर्वा को दिखाती थी, अच्छा अथर्वा आपने लंच खाया, तो नहीं बोल सकती थी, वो देखता था मेरे तरफ। फिर मैं लंच बॉक्स दिखा के बोलती थी, अच्छा आपने तो हाफ रोटी खाया, आपने तो फुल फिनिश नहीं किया, अथर्वा आपको टिफिन बॉक्स किसने ओपन कर दिया। तो मुझे पता था मेरा बच्चा मतलब टिफिन बॉक्स ओपन कर लेता है, लेकिन बैग खोल के टिफिन बॉक्स ओपन करके खाना खा के आएगा, ये कॉन्सेप्ट अथर्वा में नहीं था। तो मैं टीचर से एक दिन पूछ लिया था कि किसने अथर्वा को लंच बॉक्स खोल के खाना खिलाता है और किसने लंच बॉक्स अंदर रखता है। तो टीचर ने बोला जो दीदी होता है मेड वो करता था। तो मैंने हर रोज़ टिफिन बॉक्स खोल के अथर्वा को बोलता था, अच्छा अथर्वा टिफिन बॉक्स कौन खोल दिया था, तो नहीं बोलता था, मैंने उसको सिखा देती, अच्छा टिफिन बॉक्स दीदी ने खोल दिया, ओहो दीदी कितना अच्छा है, दीदी अथर्वा की टिफिन बॉक्स खोल देता है। फिर उसके बाद मैंने पूछती थी, अथर्वा आपका टिफिन आपने हाफ क्यों खाया रोटी, अच्छा आपको आज अच्छा नहीं लगा, टेस्टी नहीं लगा, सॉस के साथ खाया था। तो ऐसे करके मैं उसको समझाती थी। तो थोड़ा बहुत फ्रूट देती थी, एक आध बाइट खा के आती थी। फिर मैं पूछती थी आपने फ्रूट फिनिश किया, तो वो नहीं बोल सकती थी। फिर डब्बा खोल के मैं दिखाती थी, देखो बेटा आपने तो फ्रूट फिनिश नहीं किया, आपको फ्रूट फिनिश करना था। फिर वाटर का बोतल था वो खोल के मैं देख लेती थी कितना पानी पिया। फिर मैं उससे पूछती थी आपने पानी पिया, तो बोतल देख के मुझे पता लग जाता था थोड़ा बहुत पिया। तो मैंने अथर्वा से फिर बुलाने की कोशिश करती थी, अथर्वा आपने तो थोड़ा पानी पिया, बोलो यस मामा मैं थोड़ा पानी पिया। ऐसे करके प्रैक्टिस करते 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 मतलब अथर्वा पाँच साल उम्र था तब से मैं स्कूल का ऐसे कॉपी करना शुरू कर दिया था। और मैडम ने स्कूल का काम अथर्वा की नोटबुक में बुक में बहुत सारे कर देता था, कुछ कुछ कर देता था, कुछ कुछ नहीं कर सकती थी। टाइम के अंदर जितना हो सकता था मैडम ने उसको ब्लैक बोर्ड कॉपी उपी कर देता था। तो ऐसे फिर मैं देख के मेरे लिए आसान इजी हो जाता था अथर्वा के अथर्वा को पूछना और अथर्वा को सिखाना। उसके बाद जब मैं उसको पिक करती थी, कभी कभी मैम मिलता था तब मैंने पूछ लेता था मैम आज क्या क्या हुआ, कौन सा कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाई किया, तो उसके बारे में, या आज एक्सरसाइज हुआ या कंप्यूटर की क्लास हुआ, ऐसे मैं पूछ लेती थी। तो कभी कभी मैडम का मैडम के पास टाइम होता तो मैडम बता देती थी। तो उसके ऊपर मैं ऐसे एक्टिविटी करके मतलब अथर्वा को जो हुआ मैंने उसको समझाती थी, दिखाती थी, बताती थी स्कूल बैग ओपन करके। फिर ऐसे बोलते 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 अथर्वा को जब साढ़े सात साल उम्र था तब अथर्वा स्कूल से निकालने के साथ साथ मैं पूछती थी अपने लंच बॉक्स कौन ओपन कर दिया था, दीदी ने या मैम ने? तब बोलता था दीदी ने। आ, आप लंच खुद खाया था? तब बोलता था, मतलब कभी कभार बोलता था यस, कभी कभी बोलता था नो। तो ऐसे करके धीरे धीरे साढ़े सात साल में एक आध क्वेश्चन का आंसर स्कूल का दे पाती थी। फिर मैं ऐसे पूछती थी पर्सनली, मतलब ये नहीं पूछती थी आज कौन सा क्लास हुआ था, तो उतना बच्चे के उतना नहीं पता होता है हमारे बच्चों के अंदर, तो हमें पेशेंस रखना आता है, वेट करना पड़ता है। हम अगर थोड़ा लंबा टाइम बच्चों के लिए छोड़ दे, हम अगर चार साल की बच्चा है, पाँच साल की बच्चा है, छः साल की बच्चा है, हाँ, हम प्रैक्टिस करते रहेंगे और अभी उम्मीद करें जो हमारा बच्चा अभी स्कूल का बात आके बताए। पेरेंट्स एक नॉर्मल बच्चों से भी मुश्किल होता है, तो हमारा बच्चों में तो प्रॉब्लम है, तो हमारा बच्चा सात साल में छः साल में आके नहीं बता पाता है। हमें पूछना पड़ता है, मतलब तोड़ तोड़ के पूछना पड़ता है। जैसे मैंने उसको पूछती थी, अच्छा आपने ए बी सी डी लिखा था, अल्फ़ाबेट राइटिंग किया था, तो बोल सकता था साढ़े सात साल में येस या नो। अगर नहीं राइटिंग करता था तो बोलता था नो, अगर राइटिंग करता था तो बोलता था येस। तो फिर नंबर की मैं देखा देखा के बोलती थी आपने नंबर राइटिंग किया था, ये नहीं पूछती थी आपने एडिशन किया, सब्ट्रैक्शन किया, माइनस प्लस किया, तो उतना बात घुमा फिरा के हमारा बच्चों को बोलना नहीं आता है। तो ऐसे साढ़े सात साल में भी अथर्वा में इतना कोई खास इम्प्रूवमेंट नहीं था, लेकिन हम अपना प्रैक्टिस करते रहे करते रहे, हर रोज़ स्कूल से निकालते ही घर आके बैग ओपन करके दिखाना, पूछना, ट्यूशन भेज के मैं एक साल ऐसे ट्यूशन भेजा था, आधा घंटा के लिए सप्ताह में तीन दिन भेजता था और वो आधा घंटा में जो करके आता था। तो ऐसे मैं पूछते रहती थी और फिर अथर्वा को सिखाती थी ये हुआ वो हुआ। फिर कभी कभार मैं ट्यूशन में जो लड़की थी उसके लिए मैं चॉकलेट भेज देती थी और अथर्वा को बोलती थी आपका फ्रेंड है उसको जाके ये चॉकलेट दे देना, लेकिन अथर्वा को याद नहीं रहता था। उसके बाद मैं उसको फ्रेंड मतलब मैम को मैं मैसेज करके बोल देती थी अथर्वा की बैग में एक टॉफ़ी है, आप थोड़ा सा पूछो मैम मामा ने कुछ भेजा है फ्रेंड को देने के लिए, तो शायद याद करके अथर्वा निकाल ले। तो ऐसे पूछने से भी याद करके नहीं निकाल सकती थी। फिर मैडम को मैं बोल देती थी आप खुद निकाल के अथर्वा के हाथ से दिलाया करो उसको फ्रेंड को, तो ऐसे करती थी। तो धीरे धीरे ऐसे करके बच्चे को काफ़ी समझदारी आ जाता है जो मामा ने दिया है वो। जैसे अभी अथर्वा किसी का नोटबुक या कोई चीज़ स्कूल से लेके आए, मैं बता देती हूँ नेक्स्ट दिन जाके आप मैम को दे देना या जो बच्चे का सामान है उसको दे देना, तो अथर्वा दे सकता है। क्योंकि अथर्वा को कभी कभी हेल्प की ज़रूरत पड़ता है, दूसरे बच्चे को नोटबुक लाने की ज़रूरत पड़ता है घर पे, तो मैम के पास मैं मैसेज कर देती हूँ, मैम भेज देता है। फिर काम ख़त्म करके मैं अथर्वा को हाथ से भेज देती हूँ, तो अथर्वा बच्चे को नाम याद रख के अभी दे सकता है। ये काम अथर्वा ने शुरू किया नौ साल दस महीना में। तो हम अगर जो काम अभी अथर्वा कर रहा है वो हम प्रैक्टिस पाँच साल से शुरू किया तो नौ साल दस महीना में सीखा, तो इसके लिए कितना लंबा टाइम छोड़ना पड़ता है। हम अगर पेशेंस छोड़ के एक दो महीना बच्चों के साथ प्रैक्टिस करके फिर हम छोड़ देंगे तो पेरेंट्स हमारा बच्चा नहीं कर सकता है। ये मेरा पर्सनल नॉलेज है जो मैंने अथर्वा के साथ मतलब प्रैक्टिस कर करके मैंने सिखा पाया, लेकिन काफ़ी लंबा टाइम लगा। तो पेशेंस के साथ करना है, हम हर एक पेरेंट्स को बच्चे के साथ पेशेंस के साथ और प्यार से करना है। जितना काम हमारा बच्चा प्यार से सीख सकता है उतना काम हमारा बच्चा मारपीट के नहीं कर सकता है और बच्चा पीछे चला जाता है। इसलिए हम हमेशा मतलब हर चीज़ प्रैक्टिस करते रहेंगे, सिखाने की कोशिश करेंगे अपनी तरफ से, और खुद से सिखाना है। कोई भी काम ऐसे नहीं है जो कोई आके सिखा देगा, आपको खुद को सिखाना है पेरेंट्स। और आ, मतलब एक सीवियर बच्चा को अथर्वा अगर अभी कर लेता है नौ साल दस महीना में, तो आपका बच्चा जिसका बच्चा माइल्ड मॉडरेट है उसको भी प्रैक्टिस की ज़रूरत है, आप प्रैक्टिस करते रहेंगे शायद सात साल में आपका बच्चा कर लेगा। ऐसे नहीं है जो माइल्ड मॉडरेट है तो आपका बच्चा चार साल में ही कर लेगा। तो उम्मीद छोड़ना नहीं है, उम्मीद पकड़ के बैठना है और काम प्रैक्टिस करते रहना है, तो आपका बच्चा भी सात साल में आठ साल में सीख जाएगा। कोई कोई बच्चा दस साल में भी सीख सकता है। तो अगर हम ढीला छोड़ देंगे तो हमारा बच्चा नहीं सीख पाएगा, इसलिए हम प्रैक्टिस करते रहेंगे तो जो एज में हमारा बच्चा सीख जाए वही हमारे लिए बहुत है। एज मायने नहीं लगता है। मैंने कभी भी अथर्वा को कोई एक्टिविटी सिखाने के लिए मैं कभी ये नहीं सोचती थी अथर्वा की एज ज़्यादा हो गया तो अथर्वा क्यों नहीं कर रहा है। मैं ये सोचती थी कोई बात नहीं, अथर्वा बड़ा हो रहा है, होने दीजिए, धीरे धीरे आप उसको आ जाए थोड़ा आगे वाली एज में, वही मेरे लिए बेटर है। तो इसलिए मैं काम करते रही और उसको सिखाते रही। हर एक चीज़ मैं जब तक अथर्वा नहीं सीखती थी मैं प्रैक्टिस जारी रखती थी। ऐसे नहीं है एक दो महीना करके बच्चा नहीं सीख रहा है तो प्रैक्टिस छोड़ दिया फिर बाद में सीखेगा, नहीं होता है ऐसे पेरेंट्स। हमें सालों साल भर प्रैक्टिस करने के बाद हमारा बच्चा सीखता है, तो उसके बाद सीख गया फिर भी हमें छोड़ना नहीं। अभी भी अथर्वा स्कूल से आता है तो मैं अथर्वा को मैंने फास्ट पूछती हूँ, अथर्वा स्कूल में क्या हुआ। अथर्वा अभी भी आके खुद से नहीं बोलता है मामा स्कूल में ये हुआ वो हुआ ये किया वो किया। अथर्वा स्कूल से आने के साथ साथ मैं पूछती हूँ बेटा आज स्कूल में क्या हुआ, जो आप जब घर से बाहर जाते हो बाहर में जो कुछ भी होता है मामा के साथ शेयर करना चाहिए ना, नहीं तो मामा को कैसे पता लगेगा। तो ऐसे बोलने से वो बोलता है यस मामा मैं शेयर करूँगी। फिर मैं पूछती हूँ स्कूल में क्या क्या हुआ था, क्या राइटिंग किया था, कौन सा क्वेश्चन आंसर राइटिंग किया था। उसके बाद वो बता देता है आज इंग्लिश का क्वेश्चन आंसर राइटिंग किया, आज मैथ का राइटिंग किया, आज हिंदी का किया। तो ऐसे करके पूछने से अथर्वा अभी अच्छा से बता सकता है, लेकिन खुद से आके नहीं बता पाता है। तो उसके लिए भी मैं अभी प्रैक्टिस जारी रखूँगी। आगे जाके शायद अथर्वा पंद्रह साल में खुद से आके बोलने लगे मामा आज फ्रेंड के साथ ये हुआ वो हुआ। फिर मैं पूछती हूँ स्कूल में आप किसके साथ बैठा था, मैम के साथ आपने बात किया था, तो आपने लंच बॉक्स खोल के फिर कौन दिया था, तो बोलता है मैं खुद खोलती हूँ। तो फिर मैं कभी-कभी पूछती हूँ लंच आपने फिनिश किया तो किसी ने खा लिया या आप खुद ही फिनिश किया, तो फिर वो बोलता है नहीं कोई नहीं खाया मेरा लंच, मैं खुद फिनिश किया। कभी कभार दूसरे का पेंसिल उसको बॉक्स में आ जाता है, फिर मैं पूछती हूँ किसका पेंसिल है, वो बता देता है फ्रेंड का नाम जो उसका पेंसिल है। फिर मैं बोलती हूँ उसको दे देना, बोलता है नहीं वो अपना छोटा पेंसिल मुझे देके मेरा बड़ा पेंसिल ले लिया। तो मैं सिखाती हूँ बेटा अपना चीज़ें ऐसे नहीं देना, जब आपको कोई छोटा पेंसिल दे और बड़ा पेंसिल ले ले तो आप बोला करो जे नहीं मुझे छोटा पेंसिल नहीं चाहिए और अपना पेंसिल नहीं देना है। तो ऐसे करके मैं सिखा रही हूँ, शायद आगे जाके सीख लेगा मेरा बच्चा। तो मैं पेशेंस नहीं छोड़ती हूँ, मैं प्रैक्टिस करती रहती हूँ जब तक सीख जाए वो बहुत है। ये नहीं है जो अभी सीखना है, जब तक सीख जाए, 2-3 साल में भी सीख जाए वो मेरे लिए बहुत है। मतलब मैं कभी उम्मीद भी नहीं कर सकती थी मेरा बच्चा मुझे माँ बोलेगा और उसमें इम्प्रूवमेंट आएगा, वो खुद स्कूल जाएगा, राइटिंग करेगा, पढ़ाई करेगा, अपनी दिल की बातें बता पाएगा। तो ये मेरे लिए बहुत है। मेरा बच्चा जि-, जिस लेवल पे आ गया मैं कभी सपनों में भी नहीं सोच सकती थी। तो अभी अथर्वा ऐसे इस लेवल पे आ गया। आप लोग भी हमारा एक्टिविटी अगर कराएंगे तो ये मैं 100% गारंटी देती हूँ आपका बच्चा भी काफ़ी हद तक इम्प्रूवमेंट करेगा। एक्टिविटी के अंदर ही बच्चों की इम्प्रूवमेंट छुपा रहता है, बच्चों का ब्रेन का ग्रोथ तब भी बढ़ता है। आप जितना ज़्यादा टाइम बच्चों के साथ एक्टिविटी कराएंगे, बच्चों के साथ प्ले करेंगे, बच्चों को बिजी रखेंगे, उतना जल्दी आपका बच्चों में इम्प्रूवमेंट आएगा। लेकिन उसके लिए भी टाइम लगता है, 2-3 महीना करके इम्प्रूवमेंट नहीं आता है, सालों साल लग जाता है बच्चों को इम्प्रूवमेंट लाने के लिए, आई कांटेक्ट लाने के लिए 2-3 साल लग जाता है। तो ऐसे प्रैक्टिस करते रहिए, आपका बच्चा भी बहुत कुछ करेगा। तो आज यहाँ तक, नेक्स्ट वीडियो में अथर्वा जब ठीक हो जाएगा एक्टिविटी के साथ फिर आप लोग के साथ मिलती हूँ। Tata bye bye, thank you so much.